हेलो फ्रेंड वालकम बाक टू माई चनल कब है छठ छठ पूजा दोज़ाट चौबिस पंचाग के अनुसार छठ पूजा के पर्व की सुरवात कार्थिक मा के सुप्रपक्ष की चतुर्थी तीथी को होती है वहीं इस तोहवार का समापन सब्तमे तीथी पर होता है ऐसे में छठ माहा पर पांच नॉम्बर से लेकर आठ नॉमर तक मनाया जाता है नंबर एक छठ पूजा के पहले दिन नहाय खाय किया जाता है इस दिन स्नान और भोजन करने का विधान है पंचांग के अनुसार इस बार पांच नॉम्बर को नहाय खाय किया जाएगा नंबर पूजा का दूसरा दिन खरना पूजा होती है इस दिन महिलाएं नए मिट्टी के चूले पर खीर बनाती है उसके बाद उसे भोग के रूप में छटी मैया को अर्पित किया जाता है इस दिन पूजा के बाद ब्रेथ की सुरवात होती है इस बार खरना पूजा छेत नॉम्बर को है नंबर तीन इसकी अगले दिन यानि तिसरे दिन निर्जरा ब्रेथ रखा जाता है और डूपते सुरी को अर्ग दिया जाता है इस बार साथ नॉम्बर को डूपते हुए सुरी को अर्ग दिया जाएगा नंबर चार छट पूजा के अंतिम दिन उकते सुरी को अर्ग देने का विधान है इसके बाद सुब मुहरत में ब्रत का पारण किया जाता है इस पर्व का सवापन आठ नौवमर को है छट पूजा के सूब अफसर पर सुर्यदेव और उनकी पतनी उसाफ प्रतिशा की पिधी पुर्वक उपाशना करने का विधान है मानेता है कि पूजा करने से ब्रती को छटी मया की कृपा प्राप्त होती है सनातन सास्त्रों में छटी मया को संतानों की रक्षा करने वाले देवी माने जाता है इसलिए छट पूजा के दिन छटी मया की पूजा का विशिस्व महत है आज की वीडियो में बस इतना है दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को भी आउन कर दें जिससे आपको नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल सके तो फिर मिलती हूँ इसी तरह की और एक नई वीडियो के साथ तब तक की ये बहुत बहुत धन्यवाद